नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं रोहित भार्गव New Atulya Academy के यूट्यूब चैनल पर आप सभी के साथ हूं। दोस्तों, चर्चा का विषय है NIA थाना। जी हां, हाल ही में मध्यप्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा जी के द्वारा जानकारी दी जाती है कि मध्यप्रदेश में NIA थाने की स्थापना की जाएगी। चलिए समझते हैं ये थाना कहां पर स्थापित होगा, NIA क्या है और इस थाने के क्या काम होंगे। बात करते हैं NIA national investigation agency. जी हां, बात अगर मैं करूं national investigation agancy, राष्ट्रीय जांच एजेंसी, मध्यप्रदेश की राजधानी भोपाल में, मध्यप्रदेश की राजधानी भोपाल में इस थाने की स्थापना की जाएगी। अगर बात करूं इसकी घोषणा गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा के द्वारा की गई। इस थाने की स्थापना का उद्देश्य है कि जितनी भी आतंकवादी विरोधी गतिविधियां हैं, जी हां, अगर जो भी आतंकवाद से संबंधित गतिविधियां कर रहा है तो इन पर रोकथाम लगाने के लिए NIA की स्थापना देखने को मिली है। यहां पर NIA एक केंद्रीय जांच एजेंसी है। इसकी स्थापना भारत की एकता, अखंडता, संप्रभुता, सुरक्षा को बनाए रखने के लिए की गई है। बात करूं मैं, ये मध्यप्रदेश में, ये मध्यप्रदेश में भोपाल में स्थापित होगा, जो संपूर्ण राज्य में आतंकवादी जैसी गतिविधियां हैं उनको रोकने का काम करेगा। अगर मैं बात करूं यह एजेंसी, यह जो एजेंसी है भारत की संप्रभुता, सुरक्षा और अखंडता को बनाए रखने का काम करेगी। इसके अलावा अगर मैं बात करूं कि यह जो एजेंसी है, इस एजेंसी की स्थापना 2008 के अधिनियम के तहत की गई, जिसका मुख्यालय हमको देखने को मिलेगा नई दिल्ली में। नहीं, और इसके वर्तमान में डायरेक्टर जनरल होते हैं दिनकर गुप्ता जी। जी हाँ, दिनकर गुप्ता जी इस एजेंसी के यहाँ पर डायरेक्टर जनरल है। तो ये जो एजेंसी है भारत की सुरक्षा, संप्रभुता, अखंडता को बनाए रखने में बहुत महत्वपूर्ण योगदान दे रही है। साथ ही साथ मध्यप्रदेश की राजधानी भोपाल में भी यह एजेंसी कार्य करने जा रही, अर्थात यह एजेंसी का या इस एजेंसी के तहत एक थाना मध्यप्रदेश में स्थापित होने जा रहा है, जो मध्यप्रदेश की सुरक्षा की दृष्टि से बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। ये जानकारी दोस्तों हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, परीक्षा की दृष्टि से और दैनिक जीवन के उपयोग में भी हम इन चीजों को समझ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत साथियों।